अस्सलाम वालेकुम, welcome to YAS KITCHEN। आज हम बनाएंगे बहुत ही डिलीशियस सी दूध से मिठाई, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पर हम पहले मखाने को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर वन कप मखाने ले लिया है। बस आपको इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक जो है ना रोस्ट कर लेना है। मीडियम टू लो फ्लेम पर हम ड्राई रोस्ट करेंगे, इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। इस तरह से आप बनाकर जो है बच्चों को दे सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होती है ये मिठाई जो मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए, मैं आपको क्रश कर कर दिखाती हूँ। इतना आपको इसे रोस्ट करना है कि ये आसानी से इस तरह से टूट जाए। बस आप इसे ठंडा कर लें, उसके बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे। वन कप डेसिकेटेड कोकोनट ले रही हूँ, जो कोकोनट का बूरा होता है ना उसे कहते हैं। और वन कप जो है मिल्क पाउडर ऐड करेंगे, वन कप जो है शुगर ऐड करेंगे। बस सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखें, इसका जो है अच्छे से पाउडर बना लिया है मैंने फाइनली। जो कढ़ाई में हमने रोस्ट कर लिया था ना, वो इसमें ऐड कर लेंगे। मखानों को भी हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। और ये देखें, ऐड कर लिया है मैंने इसे फाइन पाउडर बनाकर। यहाँ पर हम दूध ऐड कर लेंगे तकरीबन दो कप के करीब, ठीक है। बस आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि कोई लम्स ना आए। मैंने यहाँ पर फ्लेम को ऑन नहीं किया है, ठीक है। अगर आप फ्लेम को अभी ऑन कर देंगे तो जो ये है लम्स पड़ जाएंगे मिल्क पाउडर के इसमें। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको फ्लेम को ऑन करना है, ठीक है। हाई फ्लेम पर आपको इसे नहीं पकाना है, वरना जो है दूध बॉटम में स्टिक हो जाएगा और जो है ये इसका जो टेस्ट है मिठाई का वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हमें इसे अच्छी तरह से पकाते जाना है। जैसे ही ये थिक होने लगेगा तब आप उस टाइम पर जो है ना थोड़ा सा फ्लेम को मीडियम टू हाई कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर रास्पबेरी कलर ऐड किया है ताकि हमारी मिठाई लुक वाइज बहुत ही अच्छी लगे, ठीक है। ये देखिए, अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कर लें और थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड किया है टेस्ट को एनहांस करने के लिए। अच्छी तरह से आप इसे मिक्स करते जाएं। ये देखें, ये थिक होने लगा है, ठीक है। बस आपको इसके ऊपर से नज़र हटानी नहीं है, बस आपको कंटिन्यूसली इसको स्टर करते रहना है, ठीक है। बर्न होने का जो है थोड़ा सा चांस होता है यहाँ पर, तो आपको उसे चांस नहीं देना है। और यहाँ पर मैंने पहले से ही ग्रीस कर कर रख लिया है, जिसमें आपको मिठाई जमानी हो, सेट करनी हो, उसे आप अच्छे से ग्रीस कर लें और जो है ना मैदे से या फिर व्हीट फ्लोर से इसे डस्ट कर लें ताकि जो हमारी ये मिठाई है आसानी से निकल जाए। जैसे ही ये मिठाई जो है ना पैन को छोड़ेगी, टाइम पर फ्लेम को ऑफ कर दें। हम इसमें जो है मिठाई को ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये अच्छे से थिक हो चुकी है, बस आपको इसके ऊपर से सेट कर लेना है।
ठीक है? अगर आप चाहें तो सिल्वर फॉइल भी इस पर स्टिक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो है आलमंड्स को बारीक चॉप कर लिया है। इसके ऊपर से अच्छे से गार्निशिंग कर लें। जो भी आपको नट्स चाहिए आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ये देखिए कितने यमी लग रहा है। बस आप इसे सेट होने के लिए रख दें तकरीबन एक दो घंटे के लिए। उसके बाद इसको
जो भी शेप में इसे कट करना चाहते हैं, आप इसे कट कर सकते हैं। मैंने सिर्फ़ सिंपली इसे स्क्वायर शेप में ही रखा है। मैंने यहाँ पर जो है ना वक्त से पहले ही इसे कट कर लिया है तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। ठीक है, आप इसे दो से तीन घंटे रख लें फ्रिज में और इसके बाद इसे कट कर लें। बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी हमारे यहाँ पर जो है ना मिठाई बनकर रेडी हो गई। इस तरह से आप बच्चों को बनाकर दें, बहुत ही हेल्दी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर करें। इंस्टाग्राम पर भी प्लीज़ मुझे फॉलो कर लें। Thanks for watching.